क्या इतनी बड़ी सरकार में कोई छोटा इंसान भी अपनी प्रोडक्ट सप्लाई कर सकता है कि नहीं कर सकता है क्या? कोई बहुत बड़ा टेंडरिंग सिस्टम से वो गुजरेगा तब करेगा क्या? सरकार ने एक छोटा सा प्लेटफॉर्म बनाया है, GeM, GeM। आपसे मेरा सबसे आग्रह है कि आप उस पोर्टल पे जाइए, चेक कीजिए, और सरकार के सभी डिपार्टमेंट अपनी रिक्वायरमेंट उस पर लिखते हैं कि हमें ये चीज चाहिए, हमें 25 नैपकिन चाहिए, हमें 2 डस्टबिन चाहिए, हमें वेस्ट पेपर बास्केट चाहिए, हमें 25 झाड़ू चाहिए, जो भी 100 चेयर चाहिए, वो अपना लिखते हैं। सप्लायर कोई भी अपने पास किस प्रकार का माल है, उसका स्टैंडर्ड क्या है, क्वालिटी क्या है, उसकी पूरी डिटेल रखता है। और सरकार का नियम बना है कि उसमें जो क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज किए बिना सस्ता जो है उसको लेना है, कोई टेंडर वेंडर कुछ नहीं, सब कुछ ऑनलाइन अवेलेबल है, कोई भी व्यक्ति देख सकता है इसको। आप हैरान होंगे, अभी तो इस प्रयोग को 4-6 महीने हुए हैं, अभी सरकार में भी जितना स्प्रेड होना चाहिए उतना नहीं हुआ है। उसके बावजूद भी 1000 करोड़ रुपयों का सरकार का परचेज इस GeM के द्वारा हुआ है, 1000 करोड़ रुपीस। और सप्लायर कितने हैं, आप चौंक जाएंगे, 28,000 सप्लायर्स ने मिलकर के 1000 का करोड़ का दिया है जी। मतलब हर एक के नसीब में कितने छोटे लोग होंगे जी, छोटे छोटे लोगों ने अपनी अपनी चीजें पहुंचाई है। और परिणाम ये आया है कि यही 1000 करोड़ का माल अगर पुरानी सरकार की टेंडरिंग सिस्टम से हुआ होता तो शायद पेमेंट 1700 करोड़ का हुआ होता, और 1000 करोड़ में से क्या आया होता भगवान जाने। मेरा कहने का तात्पर्य है कि चीजें किस प्रकार से बदल रही है।